कुछ लोग ऐसे हैं जिन लोगों के पास में फंड का इशू है, कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जहां पे ग्रिड की अवेलेबिलिटी नहीं, बिजली जो है वहां पे बिल्कुल नहीं है, और उन लोगों को अपने घर का लोड चलाना है, और घर का लोड भी ऐसा है उनका कि पंखा है, टीवी है, मोबाइल चार्जिंग है, बस इतने लोड हैं। और बजट में चाहते हैं कि बजट में जो है इस तरह का कोई सिस्टम उन्हें मिल जाए कि जिससे अपने पूरे घर का वो लोड चला सकें। लाइफ इतनी मिले कि एक बार आपने सिस्टम लगाया फिर आपको कभी देखना ही नहीं है। तो अगर इस तरह का आप सोच रहे हैं और बजट में आप सोच रहे हैं, और बजट भी कितना, बजट भी मात्र बीस हज़ार और बीस हज़ार रुपये से कम में, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपके घर पे इस तरह का कोई सिस्टम लग जाए जिस सिस्टम से आपके घर के पूरे लोड चल जाएं, लाइफ टाइम टेंशन फ्री, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने पूरे घर का लोड लाइफ टाइम फ्री में चला सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में स्पेशल ये है कि ये सब आपको मैं आपको टेस्ट करके दिखाने वाला हूं, लाइव टेस्ट करके मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह आप अपने पूरे घर का लोड इस सिस्टम से चला सकते हैं, क्या ये सिस्टम है, क्या क्या लोड आप इससे चला सकते हैं, कितनी कीमत है इसकी, और क्या क्या इसके सुपर फीचर्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ Deepak chaudhary और आप लोगों से रिक्वेस्ट कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, किसी भी सिस्टम में जो आपको जरूरत पड़ने वाली है, मतलब आपको अपना घर का लोड चलाना है, बिजली आपके यहाँ पे है नहीं या फंड का इशू है, तो उसमें आपको तीन चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। एक है solar panel, दूसरा है चार्ज कंट्रोलर और तीसरा है बैटरी। इस सिस्टम से आप अपने पूरे घर का लोड चौबीस घंटे चला सकते हैं। अब कुछ लोगों का यहाँ पे सवाल ये हो सकता है कि सर कई बार बारिश होती है, बरसात होती है, कोहरा होता है, धुंध होती है, तो उस टाइम पे हम कैसे अपना लोड चला पाएंगे और बिजली हमारे यहाँ पे है नहीं, और आप ये बजट सिस्टम बता रहे हो। तो फ्रेंड्स, ये वाला जो सिस्टम मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसको आपको मैं धूप में तो ठीक है, मैं आपको छाँव में भी टेस्ट करके दिखाऊंगा और ऐसी कंडीशन में टेस्ट करके दिखाऊंगा कि आप बोलेंगे कि यार इस कंडीशन में तो कोई पैनल काम ही नहीं कर सकता। और इसका जो रिजल्ट आपको मिलने वाला है वो आप जरूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हैं, ये है नेक्सस का एन टाइप बायफेशियल पैनल और ये है नेक्सस का दो सौ दस वाट का, और आप ये देख रहे हैं ये फुल सेल का पैनल है। मतलब ये जो सेल, अगर आप अभी लेटेस्ट नेक्सस का पैनल देखेंगे तो उसमें आपको ये सेल जो है आधा कटा मिलेगा, हाफ कट टेक्नोलॉजी उसको बोलते हैं। पर इस पैनल में आपको ये फुल सेल का पैनल देखने को मिल रहा है। और इस पैनल की जो सबसे अच्छी खासियत है, जो सबसे बड़ी खासियत है, वो ये है कि ये बायफेशियल पैनल है, मतलब कि ये दोनों तरफ से काम करता है। और जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने अभी ये छांव में रखवा रखा है, मतलब कोई डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर नहीं आ रही है। अभी आपको सनलाइट में भी इसको टेस्ट करेंगे हम और इसको बिना धूप में भी हम लोग टेस्ट करेंगे कि कैसा पैनल है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको जो इस सिस्टम में आपको यूज करना है वो करना है ये दो सौ दस वाट का नेक्सस का एंटी बायफेशियल पैनल, और इस पैनल की वारंटी जो है वो आपको मिलने वाली है तीस साल। तो तीस साल वारंटी का ये पैनल है, तो आप ये समझ सकते हैं कि इस सिस्टम को आप तीस साल तक बेखटके चला सकते हैं। अब दूसरी जो इसमें खासियत है कि ये पैनल मैक्सिमम जो प्रोडक्शन कर सकता है वो करीब दो सौ अस्सी वॉट तक का प्रोडक्शन कर सकता है। तो आप ये जो साइज देख रहे हैं, इस साइज में दो सौ अस्सी वॉट का पैनल अगर कोई प्रोडक्शन कर सकता है तो आप आपके लिए ये नई बात हो सकती है, क्योंकि इस साइज में आपको मैक्सिमम डेढ़ सौ वाट, एक सौ अस्सी वाट मिलेगा। मैक्सिमम कहीं दो सौ वाट का भी पैनल मिल सकता है, पर ये दो सौ दस वाट का। अब इस पैनल को अगर मैं आपको, ये फ्रंट से आपने देखा, इसको अगर मैं आपको बैक से दिखाऊं तो आप ये देखिए, ये आप देख रहे हैं ये बैक से पैनल, और ये पैनल में यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स इसके देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको इसका वी ओ सी मिल जाएगा, कितना वी ओ सी है, कितने एम्पियर है। तो इसमें आपको जो I S C देखने को मिलता है वो है ग्यारह पॉइंट सिक्स फोर का एम्पियर का। कर ले। इसी के साथ आप पैनल में आपको एक टेस्ट रिपोर्ट मिलती है, और इसी के साथ भी जो पैनल के इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स हैं वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं। साथ ही एक वारंटी कार्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये सब कुछ आपको पैनल में देखने को मिलेगा। और आपको सबसे पहले ये करना है, जो डिब्बी आप देख रहे हैं इस डिब्बी को आपको खोल लेना है, और ये मैं डिब्बी आपको खोल के दिखाऊं, और ये प्लस है और ये माइनस है। तो इस तरह आपको एक फोर एम एम का वायर जो है वो लगा लेना है अपने पैनल के प्लस पे और अपने पैनल के माइनस पे। और ये वायर आप देख रहे हैं, ये करीब मेरा पाँच मीटर का वायर है, तो आप पाँच मीटर तक का वायर इसके ऊपर रख सकते हैं। कभी भी अगर आप अपने पैनल को चार्ज कंट्रोलर से उल्टा लगा देंगे तो आप इसके अंदर जो डायोड देख रहे हैं, डायोड आपके फट जाएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कभी आपका पैनल अगर अच्छा काम नहीं कर रहा है तो आप चेक कर लें एक बार कि ये जो डायोड हैं ये आपके डायोड फटे हुए तो नहीं है। तो अब इस पैनल से आपको पूरा मैं लोड चला के दिखाने वाला हूं कि इस पैनल से आपको क्या क्या लोड चलने वाला है और किस तरह से आपको ये जो सिस्टम है वो अपने घर पे लगाना है। साथ ही इस वीडियो को कहीं से भी आप स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आपने जरा सा भी वीडियो स्किप किया और आप ये सिस्टम लगाने चले तो हो सकता है कि आपका सिस्टम में कहीं कोई डैमेज हो जाए। तो वीडियो को कहीं से भी आप स्किप ना करें और वीडियो को कृपया आप पूरा देखें। तो फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं ये दो वायर, ये हमारा रेड वायर हो जाता है, ये पीला तार है इसमें लगा हुआ है, आप रेड वायर लगा सकते हैं, और ये ब्लैक ये माइनस के लिए है। अब इन दोनों वायर को आपको ये चार्ज कंट्रोलर आप देख रहे हैं, हाँ ये रेड, एक मिनट रुको, ये आप चार्ज कंट्रोलर देख रहे हैं, इस तरह के चार्ज कंट्रोलर में आपको ये लगाना है। इनकी कीमत भी आपको मैं वीडियो में बताऊंगा कि कितने रुपए में क्या क्या आपको मिलेगा, पर इसमें जो मेन कंपोनेंट है वो कंपोनेंट आपको समझने की आवश्यकता है कि ये जो फर्स्ट है ये आपको चार्ज कंट्रोलर जो है वो लेना है। ये चार्ज कंट्रोलर पचास एम्पियर का है और बारह वोल्ट चौबीस वोल्ट ऑटो स्विचिंग ये कर सकता है। तो इसमें जो आप ये देख रहे हैं ये सोलर के लिए है, प्लस और माइनस, ये ये प्लस ये माइनस, ये सोलर वायर लगाने के लिए है और ये बैटरी को कनेक्ट करने के लिए है, प्लस और माइनस। तो आपको ये चार्ज कंट्रोलर में अपने पैनल के जो है वायर लगा देने हैं। तो आप ये देखिए कि चार्ज कंट्रोलर में आपके दोनों पैनल के वायर लग गए और अब इस पैनल को हम रखवा देते हैं धूप में। तो फ्रेंड्स जैसे ही हमने वायर लगाए, आप देखिए बीस पॉइंट दो वोल्ट इसने शो कर दिया, आप इसका डिस्प्ले देख पा रहे होंगे। और अभी आपको मैं दिखा दूं मजे की बात कि पैनल अभी छांव में है, तो आप ये समझ सकते हैं कि पैनल कितना पावरफुल है। तो छांव में रखने के बाद भी आप देख रहे हैं पैनल के अंदर वोल्ट आ गए। तो आपको पैनल को अपने को धूप में रख के रखना है और इस पैनल को आपको इस तरह से माउंट करना है कि जमीन से कम से कम दो फीट जो है वो ऊपर रहे।
तो ज़मीन से अगर दो फीट ऊपर आपका ये पैनल रहता है तो आपका पैनल जो है ये प्रॉपर आपका काम, आपको सिर्फ दिखाने की वजह से ये पैनल मैंने यहाँ पे रखवा दिया है ताकि पैनल आपको दिखे और बाकी आप समझ सकते हैं कि आपको एक प्रॉपर स्टैंड पे इस पैनल को आपको फिट करना है। तो अभी इसका जो एंगल है पैनल का, वो पैनल पैनल का एंगल बहुत ज़्यादा खड़ा है, तो मैं अपने लड़के को बोलूँगा कि इस पैनल को जो है इसको प्रॉपर एंगल दे। तो ये आप देख रहे हैं, अभी अब मैंने ये पैनल यहाँ पे लगा दिया है। तीस डिग्री का लगभग एंगल तो नहीं बन पाया है क्यों वरना गिर जाएगा पैनल, पर ये चूंकि एक टेस्टिंग है, आप तीस डिग्री के आसपास इस पैनल को माउंट कर सकते हैं। ये हमारे चार्ज कंट्रोलर में डिस्प्ले आ गया है। अब इस चार्ज कंट्रोलर के डिस्प्ले से हम अपनी बैटरी को कनेक्ट करेंगे और अपने घर का सारा लोड आप चला के दिखाएंगे आपको। तो फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं, ये मेरे सामने एक कूलर है। कूलर चलाएंगे, इस पर हम धूप में भी टेस्ट करेंगे, छाँव में भी टेस्ट करेंगे और इसी के साथ बैटरी मैंने मंगवाई है, एक बैटरी भी इसके ऊपर कनेक्ट करेंगे हम लोग और साथ ही लाइट भी इससे जला के देखेंगे। तो सारे लोड धूप में भी और बिना धूप के भी टेस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी आपको करना यह है कि आप सीधा भी कुछ लोग यहाँ पे लोड चला सकते हैं, तो सीधा लोड भी अगर आपको चलाना है तो आप सीधा लोड भी चला सकते हैं। पर आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे अभी जो पैनल की वी ओ सी है वो करीब तेईस वोल्ट है और अगर आप बारह वोल्ट का कोई भी लोड इस पर डायरेक्टली अभी चलाएंगे तो आपकी मोटर के फूकने की संभावनाएं जो है वो बढ़ जाएंगी। इसीलिए मैंने इसमें बीच में चार्ज कंट्रोलर डाला है ताकि आप चार्ज कंट्रोलर जरूर डालें इसमें और हो सके संभव हो तो आप इसे बैटरी कनेक्ट करें। तो बैटरी के लिए मैं आपको लिथियम के साथ में दिखाने वाला हूं कि लिथियम बैटरी के साथ में किस तरह की कनेक्टिविटी आपको करनी है। पर आप चाहें तो इस पर लेड एसिड बैटरी भी लगा सकते हैं और एक मारुति की बैटरी आती है बत्तीस ए एच की, मारुति के नाम से बोला जाता है उस बैटरी को। तो करीब तीन हज़ार रुपये की आपको बैटरी मिलती है। तो आप तीन हज़ार रुपये की वो वाली बैटरी मार्केट से ले सकते हैं, कई सारी अच्छी कंपनियों की आती है, एक्साइड, एमरॉन, किसी तरह किसी भी कंपनी की आप बैटरी ले सकते हैं। और अगर आपका थोड़ा सा बजट ज़्यादा है तो आप एक लिथियम बैटरी ले सकते हैं, जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये बैटरी क्या है, इस पर आपको पंद्रह साल की वारंटी मिलेगी और ये बैटरी एक बार लगाने के बाद में आपको पंद्रह बीस साल तक तो कहीं कुछ देखना ही नहीं है। तो फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं, ये एक बारह वोल्ट की हंड्रेड एम्पियर की बैटरी है। बैटरी की कॉस्ट इसकी थोड़ी सी ज़्यादा है, तो आप हंड्रेड एम्पियर ना लेके इसमें थर्टी एम्पियर की भी बैटरी ले सकते हैं, फोर्टी एम्पियर की भी ले सकते हैं। मेरे पास अवेलेबल अभी यही बैटरी है और ये बैटरी और ये बैटरी इतनी पावरफुल है कि ये वाला कूलर जो आप देख रहे हैं आपके पूरे घर का लोड पूरी रात चला देगी, इतनी पावरफुल ये बैटरी है। तो आप ये भी कर सकते हैं कि आपकी जो बैटरी है उसको आप थर्टी टू एच की ले सकते हैं, नॉर्मल लेड एसिड बैटरी भी ले सकते हैं, आपके बजट के ऊपर है। और आपका थोड़ा सा बजट अगर ठीक है तो आप फिर ये बारह वोल्ट हंड्रेड एम्पियर की बैटरी ले सकते हैं। चूंकि इस पैक में मैं आपको बताने वाला हूं कि कम से कम बीस हज़ार रुपये से कम में आप पूरे घर का लोड कैसे चलाएं, तो ये पैक जो है ये आप वीडियो के लास्ट तक जाते आते बीस हज़ार रुपये से नीचे ही सिमट जाएगा। ये बैटरी ऑप्शनल है, अगर आप ये जाएंगे इस बैटरी के साथ जाएंगे तो फिर आपका बजट बढ़ जाएगा। पर यहाँ पे चूंकि मेरे पास में लेड एसिड बैटरी नहीं है तो इसलिए मैं सब्स्टिट्यूट में ये वाली बैटरी यूज कर रहा हूँ। तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग अपनी बैटरी इसमें लगा सकते हैं। तो आप ये देखिए, एक कनेक्टर आपको बैटरी के साथ मिलता है।
और ये कनेक्टर को आपको अपनी बैटरी से कनेक्ट कर देना है, ये आप देख रहे हैं। और जैसे ही आप अपनी बैटरी से ये कनेक्टर को कनेक्ट करते हैं तो आप ये देख रहे हैं थ्री पॉइंट टू एम्पीयर से ये आपकी बैटरी को भी चार्ज कर रहा है और करीब तेरह वोल्ट बैटरी के अंदर है।
हाँ, टू पॉइंट थ्री
तो अभी जो पैनल की वी ओ सी थी वो तेईस थी, जैसे ही हमने बैटरी कनेक्ट की जो वी ओ सी रह गई वो थर्टीन रह गई। तो अब यहाँ पे आपको अपना बैटरी से लोड चला लेना है। अब दो तरीके हैं बैटरी से लोड चलाने के, या तो अपनी बैटरी से आप डायरेक्टली लोड चला सकते हैं या फिर इस चार्ज कंट्रोलर से भी आप सीधा लोड चला सकते हैं। मतलब पहले आपका लोड चलेगा और बाकी जो बचेगा वो आपकी बैटरी में आ जाएगा। तो अभी ये कूलर आप देख रहे हैं, ये डी सी कूलर है और डी सी कूलर के दो वायर, ये प्लस और माइनस, तो आपको ये वायर टेस्ट करके दिखाएंगे हम। ये कूलर मार्केट में आपको पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा और डी सी फैन भी आपको मिलते हैं, इसी रेट में आपको डी सी फैन मिल जाएंगे।
वोल्टेज हवा दे रहा था ना,
हाँ हम्म चल गया।
लगा दी बैटरी पे लगा दी।
तो ये आप देख रहे हैं ये कूलर चल गया इससे डायरेक्टली। मैं कैमरामैन को बोलूंगा कि कूलर चला के दिखाया और पूरी अच्छी जबरदस्त हवा इससे आ रही है। ये आप देख रहे हैं ये कूलर इससे डायरेक्ट हमारा चल रहा है और ये डी सी कूलर है, जैसे मैंने आपको बताया डी सी कूलर आपका इससे डायरेक्ट चलेगा। अब इसको आपको कनेक्टिविटी जो आपको करनी है, अगर आपको सीधा लोड चलाना है तो फिर मैं आपको दिखा दूं, जो हमारा बैटरी का पॉइंट है, बैटरी के पॉइंट पे आपको ये कूलर जो है ये लगाना है, ना कि सोलर के पॉइंट पे। तो बैटरी के पॉइंट पे अगर आप लगाएंगे तो आपका ये कूलर चल गया। इसी के साथ अब हम अपनी लाइट जला के देखेंगे इससे कि हमारी लाइट की क्या स्थिति है। तो आपको इस तरह की लाइट मार्केट में पचास रुपए की लाइट मिल जाती है, बहुत तेज़ रोशनी इस लाइट की होती है। तो आप ये वाली लाइट इससे डायरेक्ट कैसे चलाएंगे अब वो भी देख सकते हैं। दिन भर आप सोलर से ये सारा लोड चला सकते हैं, जैसे ही रात होगी तो आपका जो बैटरी बैंक है वो चला देगा। आप ये देखिए, ये जैसे ही हमने लगाया ये हमारी लाइट जो है वो चल गई। आप देख रहे हैं कितनी ब्राइट लाइट है, मतलब जो आपके ए सी बल्ब होते हैं उनसे भी तेज ये लाइट जो है हमारी जल रही है। तो ये कंटिन्यू लाइट जल रही है, हमारा पंखा भी चल रहा है, पंखा की भी दोनों ये लगाई दो इसमें। तो हमारी लाइट, हमारा कूलर, पंखा, हमारा ये दोनों चल गए। इसी के साथ में आपके घर में लोड होगा टी वी का, तो टी वी के लिए आपको तीन सौ रुपये का एक कन्वर्टर आता है, जिसको डेढ़ सौ वाट का कन्वर्टर बोलते हैं, मार्केट से आपको मिल जाएगा। तो आप वो कन्वर्टर आप ले सकते हैं तीन सौ वाट का और या डेढ़ सौ वाट का कन्वर्टर ले सकते हैं। उसको आपको इन्हीं पॉइंट पे लगा देना है और इन पॉइंट पे ही आपके जो है वो आपका कन्वर्टर भी चल जाएगा, आपका मोबाइल चार्ज भी हो जाएगा। शर्त यह है कि आपको जो भी ये लोड चलाने हैं ये सारे डी सी लोड आपको चलाने हैं और ये डायरेक्ट आपके लोड चल रहे हैं। अब ये बात हो गई, ये तो हमारा पैनल जो है वो धूप में रखा है, पर अब क्या ये पैनल इतना पावरफुल है कि बिना धूप के भी आपका लोड चला देगा? तो उसके लिए भी आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं, ये जो मैंने पैनल है, अब मैंने ये छाँव में रखवा दिया है पैनल, और छाँव में रखने के बाद में हम इसको देखेंगे कि क्या हमारा ये जो लोड है ये हमारा पूरा लोड चलेगा। तो अब इसके लिए फ्रेंड्स तरीका ये है कि आपको, क्योंकि पैनल की परफॉर्मेंस टेस्ट करनी है तो बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है, क्योंकि बैटरी क्योंकि बैटरी अभी आप ये बोलेंगे कि बैटरी से लोड चल गया होगा सारा, पर हम बैटरी से लोड हटा बैटरी हटा के हम सारा लोड चला के दिखाएंगे। और आप ये देख रहे हैं छाँव में भी अभी हमारा जो है बारह पॉइंट समथिंग वोल्ट हमारा पैनल दिखा रहा है, क्योंकि बैटरी ऑलमोस्ट चार्ज है। तो जैसे जैसे बैटरी आपकी चार्ज होती चली जाएगी आपके चार्जिंग एम्पियर कम होते चले जाते हैं। तो अब फ्रेंड्स ये देखिए मैंने बैटरी डिस्कनेक्ट करवा दी है, ये बैटरी डिस्कनेक्ट पैनल आप मेरे पीछे देख रहे हैं, पैनल बिल्कुल छाँव में। अब मैं कैमरामैन को बोलूंगा कि वो दिखाए, धूप अलग है। तो अगर आपके यहाँ पे लो लाइट कंडीशंस रहती हैं अगर आपके यहाँ पे लो लाइट कंडीशंस रहती हैं तो आप समझ सकते हैं कि लो लाइट कंडीशन में भी ये देखिए, ये मैंने बैटरी अलग करा दी और देखिए ये लाइट जो है हमारी लाइट हमारी चल रही है। तो आप समझ लीजिए कि पैनल छाँव में है, छाँव में होने के बाद ये पैनल आपका काम कर रहा है, प्रॉपरली काम कर रहा है। और ये आप ये लाइट देख रहे हैं, उतनी तेज़ी से लाइट चल रही है। बैटरी मैंने अलग करा दी है, आप देखिए बैटरी का ये अलग करा दिया है मैंने। और आप ये देखेंगे सीधा सोलर चार्ज कंट्रोलर से ये पकड़ा हुआ है भैया ने। मैं पेचकस से लगा दूँ इसको, पेचकस से खोल के लगा दूँ, मैं आपको दिखा दूँ। ये मैंने बैटरी का कनेक्टर हटवा दिए और ये पैनल मेरा छाँव में, आप देखो पैनल मेरा छाँव में और ये मेरी लाइट जो है वो बिल्कुल चलती हुई। तो आप समझ सकते हैं मैं धूप में हूँ पर ये सीधा चार्ज कंट्रोलर से मेरा ये लोड चल रहा है। और इसी के साथ मैं आपको अब इस पर आपको कूलर चलवा के और दिखवाता हूँ कि क्या कूलर भी चला पाएगा। ये प्रैक्टिकल सिर्फ इसलिए मैं कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये समझ आए कि अगर आपके यहाँ पे बिल्कुल भी बिजली नहीं है तो कोई तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फ्रेंड्स ये मैंने आपको लाइट चला के दिखाई, अब इस पर कूलर और चला के देखते हैं। पैनल छाँव में आप देख रहे हैं और छाँव में रहने के बाद में मैंने सारे वायर निकलवा दिए हैं। आप ये देखें दो पॉइंट नौ एम्पियर अभी इसमें चार्जिंग में वो दिखा रहा था आपको। अभी मैं कूलर चला के दिखाऊं तो कूलर आप देखिए, ये हमने वायर लगा दिए कूलर के और ये देखिए कूलर चल गया। तो फ्रेंड्स आप समझ रहे हैं कि ये कूलर जो है वो आपका चल गया है। इसका मतलब सिर्फ प्रैक्टिकल करने का सिर्फ मेरा मतलब ये है कि आपकी लो लाइट कंडीशन में भी ये पैनल इतना पावरफुल है कि लो लाइट कंडीशन में भी आपके सारे लोड ये चला सकता है। तो अब बीस हज़ार रुपये के अंडर में अगर आपको ऐसा सिस्टम चाहिए तो उसके लिए सिर्फ आपको करना ये है कि आपको ये वाला चार्ज कंट्रोलर लेना है। ये चार्ज कंट्रोलर की कीमत है बारह सौ रुपये। बारह सौ रुपये का चार्ज कंट्रोलर, साढ़े दस हज़ार रुपये का ये पैनल। और इसके साथ ही अगर आपको अपनी लेड एसिड बैटरी लेनी है तो करीब तीन हज़ार रुपये की लेड एसिड बैटरी आपकी ये आपको मिल जाएगी। तो करीब तो करीब चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये में आपको ये सारा सामान, इसी के साथ ये दो से तीन हज़ार रुपये का आपको कूलर मार्केट में मिल जाएगा। और ये लाइट पचास से साठ रुपये की, साठ रुपये का, सत्तर रुपये का आपको डी सी चार्जर मिल जाएगा। और अगर आप फ़ैन लेना चाह रहे हैं तो फ़ैन भी आपका दो ढाई हज़ार रुपये से ज़्यादा फ़ैन नहीं आता है। तो आप ये समझिए कि अंडर बीस हज़ार, जैसा मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बोला था कि बीस हज़ार रुपये से कम में आपके घर का पूरा लोड चल जाएगा, हर कंडीशन में आपका ये लोड चल जाएगा। अब आपका एक सवाल ये होगा कि अगर लिथियम बैटरी को जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस बैटरी के साथ अगर आप ये सिस्टम लेते हैं तो फिर कितने रुपए का पड़ेगा। तो अगर इस बैटरी की हम लोग बात करें तो ये डेढ़ सौ एम्पियर की जो आपकी नॉर्मल बैटरी होती है उस बैटरी के बराबर ये बैटरी जो है पावरफुल है, डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी के बराबर में जितनी डेढ़ सौ एम्पियर की लेड एसिड की बैटरी होती है। पर इस बैटरी की जो प्राइसिंग है वो डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी से थोड़ी सी ज़्यादा है, करीब अट्ठाईस हज़ार रुपये की बैटरी आपको मिलने वाली है। तो अगर आपका बजट इतना है कि अट्ठाईस हज़ार रुपये बैटरी प्लस आप solar panel के साथ में जा सकते हैं तो ये फिर लाइफ टाइम आपका मेंटेनेंस फ्री एक सिस्टम बन जाएगा, क्योंकि इस बैटरी में आपको कभी पानी नहीं डालना है, ये बैटरी आपकी कभी ख़राब नहीं होनी है। बीस से पच्चीस साल आपको इस बैटरी की लाइफ मिल जाती है और नेक्सस इस बैटरी पर पंद्रह साल की वारंटी कर रहा है। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है तो फिर आप इस बैटरी के साथ जा सकते हैं, और आपका बजट थोड़ा कम है तो आप फिर नॉर्मल जो मैंने आपको बताया लेड एसिड बैटरी के साथ में जा सकते हैं। और जो लेड एसिड बैटरी आपको मार्केट में मिलेगी वो भी solar panel से आप चलाएंगे तो पाँच छः साल तो आराम से वो भी चल जाएगी।
तो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा वीडियो बहुत बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आखिर तक ये वीडियो देखने के लिए आपको बार बार धन्यवाद। Thank you.